बोले शिरी प्राननात प्यारे कीजे, सत्गुरु महाराजी कीजे, सरसुंदर साथ कीजे पनावजी सुंदर साथ जी, दस मंदिर की हास की शोभा, एक नजर में देखे तो किस प्रकार से शोभाय मान होती है उन शोभा को देखते हैं शिरी रंग मेल में घेर कर 201 पहल आएं है और ठीक पूरव दिशा में दस मंदिर का ये पहल धाम दरवजे की शोभा के वास्ते घेर कर सभी पहलों में शोभा देखी एक मंदिर की चोड़ी धाम रोस की सुंदर शोभा है लेकिन दस मंदिर के हास के सन्मुख दो मंदिर की चोड़ी और दस मंदिर की लंबी शोभा है इन शोभा को सद्गुरु माराशिर जी के परदर्शन से एक मंदिर की जगे तो हमारे पास पहले से थी एक मंदिर की चोड़ी और दस मंदिर की लंबी ये जगे चाननी चोग से ली गई इन चाननी चोग में खड़े हैं तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानों रंग महल आगे बढ़कर सुन्दर शुभाई मान होता हुआ इन धाम दरवची के सुन्दर हास में अब इन दस मंदिर की हास की शुभा एक नजर में देखते हैं तो ठीक मद्धे सीडियां चड़ते ही दो मंदिर का लंबा चोड़ा चोग चोग के चारों कोनों पे हीरा के थम और इन चोग के चट दो सो चार हाथ उची आई है इन चोग के पूरव के तरफ उतरती सीडियां पशिम में धाम दरवच्चा और उत्तर दक्षिन चबूतरे और चरोखों की सुन्दर शोबा आई है अते सुन्दर इन हास की प्यारी सी शोबा दो मंदिर का लंबा चोड़ा चोग दाइबा एक सिड़ी उची चबूतरे चार मंदिर के लंबे दो मंदिर के चोड़े और इनकी च्छत पर दूसी भूम, ये च्छत हुई दूसी भूम का जरोखा, दूसी भूम के इन चार मंदिरों का बड़ा जरोखा, चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चोड़ा इन दोनों जरोखों और मध्धे चोग पर एक छत ये हुई हमारी तीजी भूम की परशार भूम दर भूम दस मंदिर के इन विशे सांस की अते सुंदर शोभा धाम दर्वजी के वास्ते आया ये दस मंदिर का हांस पड़ाम जी सुंदर सांच जी